Welcome to my YouTube channel coding experiment. आज का जो हमारा टॉपिक है programming in java में polymorphism in java. Java में polymorphism क्या होता है, ये कितने टाइप से होता है, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो polymorphism is an important concept of object oriented programming. It simply means more than one more. Polymorphism object oriented program का एक इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट है। इसका सिंपल मीनिंग होता है कि एक से अधिक बार हम इसका यूज करते हैं। आपको मैं आगे और अच्छे से बताऊंगा। तो polymorphism in Java is a concept which we can perform action in different way. तो polymorphism जो है एक कॉन्सेप्ट है जिसको हम एक्शन के थ्रू प्रोग्राम में एक ही एक्शन को डिफरेंट डिफरेंट वे में परफॉर्म करते हैं, यानी एक ही मेथड को हम डिफरेंट डिफरेंट वे पे यूज कर सकते हैं polymorphism में। आपको मैं रियल वर्ल्ड एग्जांपल के थ्रू इसको एक्सप्लेन करके बताऊंगा कि ये होता क्या है। polymorphism जो है दो वर्ड से मिलकर बना हुआ है, पॉली और मॉर्फ। पॉली का मीन्स होता है मैनी और मॉर्फ का अर्थ होता है फॉर्म। तो polymorphism का मतलब होता है मैनी फॉर्म, मतलब एक ही मेथड को हम डिफरेंट डिफरेंट वे पे हम उसको एग्जीक्यूट कर सकते हैं, मैनी मेथड में हम उसको कन्वर्ट कर सकते हैं। तो polymorphism का अर्थ होता है मैनी फॉर्म। आपको अब मैं रियल वर्ल्ड एग्जांपल के थ्रू एक्सप्लेन करके बताऊंगा कि ये कैसे। तो देखिए गाइस, ये एक पर्सन है। पर्सन जो है एक टाइम पे क्या है, टीचर है। तो टीचर का जो बिहेवियर रहेगा वो सीधा रहेगा और स्टूडेंट को टीचिंग करने का इसका काम रहेगा। और जब वही पर्सन एक टाइम में स्टूडेंट है तो स्टूडेंट जो है टीचर के सामने कैसा रहेगा, सीधा स्वभाव रहेगा, उसका काम स्टडी करना रहेगा। तो वही पर्सन एक टाइम पे क्या था, टीचर था, और नेक्स्ट टाइम पे क्या है, स्टूडेंट है। अब वही पर्सन जो है अब फ्रेंड बन गया है, अपने दोस्तों के सामने वो खुल के बात करेगा, जो उसका बिहेवियर है वो चेंज हो जाएगा। अब वही पर्सन अब दुकान में जाएगा, एक शॉप में, वहाँ कस्टमर बन जाएगा। तो जो दुकान मालिक है उसके सामने कस्टमर का जो बिहेवियर है वो चेंज हो जाएगा। अगर उसे ज़्यादा रेट में मिलेंगे तो उससे चिल्लाने लगेगा। तो यहाँ एक ही पर्सन है बट उसका जो बिहेवियर है वो अलग अलग है। वो टीचर बन गया, स्टूडेंट बन गया, कस्टमर बन गया, फ्रेंड बन गया। तो polymorphism भी वही कहता है कि एक ही एक्शन को हम डिफरेंट डिफरेंट वे पे परफॉर्म करते हैं। मतलब कि जो पर्सन है वो डिफरेंट डिफरेंट वे पे एक ही एक्शन को जो है परफॉर्म कर रहा है। तो polymorphism जो है Type of polymorphism, polymorphism जो है टू टाइप से होते हैं। फर्स्ट है compile time polymorphism and second है रन टाइम polymorphism. तो कंपाइल टाइम polymorphism और रन टाइम polymorphism क्या होता है, हम एक एक से डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे कंपाइल टाइम polymorphism को कि ये होता क्या है। A polymorphism which is exist at the time of compilation is called compile time polymorphism. जब हम प्रोग्राम को कंपाइल करते हैं तो उस दौरान जो कंपाइलेशन में जो polymorphism आ जाता है उसको हम कंपाइल टाइम polymorphism कहते हैं। इसका एग्जाम्पल देखते हैं, method overloading. Compile time polymorphism को हम method overloading के थ्रू अचीव करते हैं। अब साथ में मैं आपको बता दे रहा हूँ कि method overloading होता क्या है। तो whenever a class contain more than one method with same and different type of parameter called method overloading. जब हम प्रोग्राम में एक से अधिक मेथड बनाते हैं तो उस मेथड का जो रिटर्न टाइप है और नेम सेम होता है, बट उसमें हम अलग अलग पैरामीटर पास करते हैं तो उसको हम method overloading कहते हैं। इसको मैं आपको syntax के थ्रू एक्सप्लेन करके बता दूंगा कि ये कैसे होता है। तो इसका हम syntax देखते हैं। रिटर्न टाइप, मेथड का नेम और पैरामीटर। हम इसमें एक पैरामीटर पास कर रहे हैं। सेकेंड मेथड में क्या है, रिटर्न टाइप सेम है, मेथड का नेम भी सेम है, बट उसमें हम अलग अलग दो डिफरेंट पैरामीटर पास कर रहे हैं, तो इसी को हम method overloading कहेंगे। इसको मैं programming में आपको और अच्छे से प्रोग्राम के थ्रू एक्सप्लेन करके बता दूंगा कि ये किस तरह से प्रोग्राम में आता है। कंपाइल टाइम polymorphism में हम method overloading का एग्जांपल क्रिएट करेंगे। तो सबसे पहले हम क्लास बनाएंगे, क्लास का नाम है मेन। मेन क्लास में मेथड हम बना लेंगे वॉइड एडिशन परफॉर्म करेंगे। इंटीजर टाइप से डेटा टाइप लेंगे, वेरिएबल सपोज a equal to है 10, b equal to है 20 एंड c equal to हमें फाइंड करना रहेगा। तो c equal to a और b की वैल्यू को ये ऐड करेगा। कि प्रिंट स्टेटमेंट का यूज करके इसको डिस्प्ले करेंगे। System dot out println c की वैल्यू को ये डिस्प्ले करेगा। ओके, अब हमें method overloading करना है। तो method overloading की मैंने आपको डेफिनेशन में बताया कि एक क्लास के अंदर जो है एक से अधिक हम मेथड क्रिएट करते हैं, उस मेथड का नेम रिटर्न टाइप तो सेम रहेगा, बट उसमें हम डिफरेंट डिफरेंट पैरामीटर पास करेंगे, तब जो मेथड है वो overloading हो जाएगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसी मेथड को हम कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पेस्ट कर देते हैं। इसमें हम चेंज कर देंगे, इसमें हम पैरामीटर पास करेंगे x and दूसरा भी पास कर देते हैं y, int c equal to x y की वैल्यू को डिस्प्ले करेगा। एक और हम मेथड क्रिएट कर लेंगे void add, इसमें भी हम पैरामीटर पास करेंगे x and दूसरा हम चेंज करेंगे, इसमें डबल पास कर देंगे, double y int c, c equal to x plus y की वैल्यू के स्टोर करें। ओके, इसको हम डबल दे देते हैं। हमने यहाँ एक क्लास क्रिएट किया, क्लास के अंदर हमने मेथड बनाए हैं। फर्स्ट मेथड वॉइड ऐड, इसमें हम किसी भी प्रकार का पैरामीटर पास नहीं कर रहे हैं। सेकेंड मेथड में हम पैरामीटर पास कर रहे हैं और तीसरे मेथड में हम अलग से ही पैरामीटर पास कर रहे हैं। अब क्लास के मेथड को एक्सेस करने के लिए हमें एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करना होगा, तो हम एक ऑब्जेक्ट बनाएंगे। ऑब्जेक्ट के लिए हम मेन मेथड बना लें पहले, public static void main string args, class का नाम मेन, ऑब्जेक्ट हम सपोज यहाँ ये तो वेरिएबल है तो हम बना लेते हैं यहाँ r जो है यहाँ हमारा ऑब्जेक्ट है equal to new main. Object के एक्सेस करने के लिए हम रेफरेंस वेरिएबल के थ्रू उस मेथड को कॉल करेंगे। Reference variable r dot method का नाम है ऐड। ओके, इस प्रोग्राम को हम एग्जीक्यूट करेंगे तो ये वाला मेथड एग्जीक्यूट होगा void add first वाला, और आउटपुट c की वैल्यू यहाँ डिस्प्ले करेगा। इसको एग्जीक्यूट करते हैं, 30 जो है इस c की वैल्यू है 10 प्लस 20 को ऐड किया तब जाके 30 आया है। अब आपको मैं बता रहा हूं कि कंपाइलर को या जेवीएम को पता कैसे चलेगा कि हम किस मेथड को कॉल कर रहे हैं, क्योंकि मेथड नेम तो सेम है, बस इसमें पैरामीटर अलग अलग है। तो कंपाइलर मेथड के बिहेवियर से पता करता है कि हम किस मेथड को कॉल कर रहे हैं। जैसे कि इसमें हम किसी भी प्रकार के पैरामीटर पास नहीं कर रहे हैं, तो कंपाइलर समझ जाएगा कि हम इस वॉइड मेथड को कॉल कर रहे हैं, तो इसका स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट करेगा और आउटपुट को रिटर्न करेगा। जब हम सपोज एक और हम यहाँ दूसरे मेथड को कॉल करेंगे, कॉल ऐड, यहाँ से हम पैरामीटर पास करेंगे 100 एंड 300, तो कंपाइलर समझ जाएगा कि हम इस वाले मेथड को कॉल कर रहे हैं। इंटीजर टाइप से वेरिएबल है x और इंटीजर टाइप से y, तो यहाँ से हम आर्गुमेंट को यहाँ से पैरामीटर पास कर रहे हैं, तो कंपाइलर समझ जाएगा कि हम इसको कॉल कर रहे हैं, तो इस वाले स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट करेगा और आउटपुट को रिटर्न करेगा। इसको हम भी डिस्प्ले करके देखें, 400 आउटपुट आ रहा है। अब हमें इस वाले मेथड को कॉल करना है वॉइड एड इंट x और डबल y, तो इसके लिए हम अलग से पैरामीटर पास करेंगे r dot add, suppose हम यहाँ 30 एंड सेकेंड हम फ्लोट पॉइंट में लेंगे तो 40.6। तो कंपाइलर समझ जाएगा कि अब हम, क्योंकि हम डबल वैल्यू यहाँ ले रहे हैं पॉइंट में, तो कंपाइलर समझ जाएगा कि हम थर्ड स्टेप में जो है इस वाले मेथड को कॉल कर रहे हैं, तो डबल टाइप से हमें रिटर्न करना है। इसको एग्जीक्यूट करते हैं तो अलग अलग आउटपुट आ रहा है 34, 400 एंड 70। तो कंपाइलर जो है मेथड के बिहेवियर से पता कर लेता है कि हम किस मेथड को कॉल कर रहे हैं। तो ये हो गया method overloading. Method overloading को हम इनहेरिटेंस में भी परफॉर्म कर सकते हैं और नॉर्मली प्रोग्राम में भी हम मेथड को overloading कर सकते हैं। इसके लिए जरूरी नहीं है कि हम इनहेरिटेंस में ही इसको यूज करें। सेकेंड है run time polymorphism. Run time polymorphism होता क्या है? तो a polymorphism which exist at the time of execution of program is called run time polymorphism. जब हम प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करते हैं तो उस दौरान जो polymorphism आता है उसे हम run time polymorphism कहते हैं। इसका एग्जाम्पल हम देखेंगे तो method overriding. Method overriding के थ्रू हम run time polymorphism को हम अचीव करते हैं। तो मेथड ओवरराइडिंग जो है वो जेवीएम में आएगा। run time polymorphism को हम जेवीएम में परफॉर्म कराते हैं और जो कंपाइल टाइम polymorphism था उसको हम कंपाइलर में एग्जीक्यूट करा सकते हैं, बट जो run time polymorphism है ये जेवीएम में परफॉर्म होगा। तो मेथड ओवरराइडिंग के थ्रू हम इसको अचीव करेंगे प्रोग्राम में। अब आपको मैं ये बता दूं कि मेथड ओवरराइडिंग होता क्या है। तो whenever we write method in superclass and subclass in such say that method name and parameter must be same called method overriding. तो जब हम एक क्लास के सुपर क्लास और सब क्लास इन दोनों में एक जैसा मेथड रखते हैं तो उस केस में जो मेथड है वो ओवरराइड आ जाता है। तो सब क्लास का जो मेथड है वो सुपर क्लास के मेथड को ओवरराइड कर देता है। इसका हम syntax देखेंगे।
तो इसका syntax है कि क्लास ए है जो सुपर क्लास है। सुपर क्लास के अंदर मेथड है वॉइड ईट के नाम से। अब इसका हम ब्रैकेट को क्लोज कर देते हैं। एंड सेकेंड हम सब क्लास बना रहे हैं, क्लास बी जो है क्लास ए को एक्सटेंड कर रहे हैं, यानी कि यहाँ पास ये इनहेरिट कर रहे हैं, क्लास बी जो है क्लास ए को इनहेरिट कर रहे हैं। क्लास बी में भी सेम मेथड है जो मैं क्लास ए में था, वॉइड ईट। ए और बी इन दोनों में सेम मेथड है। तो जो सब क्लास है, ये सब क्लास का जो मेथड है सुपर क्लास के इस मेथड को ओवरराइड कर देगा, तो यहाँ का जो स्टेटमेंट है वो एग्जीक्यूट नहीं होगा। जेवीएम जो है सब क्लास के मेथड को कॉल करेगा और यहाँ का जो स्टेटमेंट है उस स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट करेगा। अब मेथड ओवरराइडिंग के कुछ रूल्स हैं, वो भी मैं आपको बता देता हूँ कि कौन कौन से रूल होते हैं, इनका हमें ध्यान रखना चाहिए। जब हम प्रोग्राम को जेवीएम में परफॉर्म करेंगे तो जेवीएम सबसे पहले चेक करेगा प्रोग्राम में मेथड है या नहीं। अगर प्रोग्राम में मेथड नहीं है तो एरर्स आ जाएगा। प्रोग्राम में मेथड है तो चेक करेगा यस और नॉट, अगर है तो चेक करेगा कि ओवरराइड है या नहीं। अगर ओवरराइड नहीं है तो वो सुपर कॉल के मेथड को कॉल करेगा, अगर ओवरराइड है तो वो सब क्लास के मेथड को कॉल करेगा। तो इसको मैं प्रोग्राम में और अच्छे से एक्सप्लेन करके बताऊंगा कि कब जो है सुपर क्लास के मेथड को कॉल करेगा जेवीएम और कब जो है सब क्लास के मेथड को कॉल करेगा। तो इसको हम एग्जांपल के थ्रू और अच्छे से एक्सप्लेन करके run time polymorphism में हम method overloading का एग्जांपल क्रिएट करेंगे। तो मेथड को overloading करने के लिए हम क्लास को इनहेरिट करेंगे, उसी टाइम पे जो मेथड है वो ओवरराइड होगा। तो क्लास बनाएंगे हम, क्लास का नाम सपोज हमने एनिमल दे दिया। एनिमल क्लास के पास मेथड है void eat system dot out println I am eating. Class B create करेंगे जो क्लास एनिमल को इनहेरिट करेगा। क्लास डॉग जो है एनिमल क्लास को एक्सटेंस कीवर्ड की मदद से इनहेरिट करेगा। इसमें भी सेम मेथड रहेगा, इसको हम कॉपी कर लेते हैं क्योंकि मेथड को हमें ओवररिटन करना है। स्टेटमेंट में थोड़ा सा चेंज इसमें हम फूड कर देंगे पहचान के लिए। ओके, अब आपको मैं यहाँ बता देता हूँ कि कौन सब क्लास है कौन सुपर क्लास है। Create super class, create sub class and ये मेथड है, मेथड फॉर सुपर क्लास, ताकि जब आपको मैं एक्सप्लेन करके बताऊंगा तो आप कंफ्यूज ना हो कौन क्या है। मेथड फॉर सब क्लास। अब सुपर क्लास और सब क्लास के मेथड को एक्सेस करने के लिए हमें एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करना होगा। तो ऑब्जेक्ट के हम नया क्लास में ऑब्जेक्ट बनाएंगे, class main, public static void main string args। Reference variable हम सुपर क्लास के लिए बनाएंगे और ऑब्जेक्ट जो है हम सब क्लास के लिए बनाएंगे। दोनों को हम एक साथ यहां लेंगे। Animal reference variable r equal to new, sub class का नाम है डॉग। रेफरेंस वेरिएबल के थ्रू मेथड को कॉल करेंगे, ईट मेथड को, के प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करते हैं और आपको एक्सप्लेन करके बताऊंगा कि ये किस तरह से वर्क करते हैं। तो I am eating food, तो ये वाला स्टेटमेंट जो है एग्जीक्यूट हो रहा है जो सब क्लास के अंदर है। अब आपको मैं एक्सप्लेन करके बता दूं कि ये कैसे आया। तो जब हम मेथड को ओवरराइट करते हैं तो सब क्लास का जो मेथड है वो सुपर क्लास के इस मेथड को ओवरराइट कर देता है, तो सुपर क्लास का जो स्टेटमेंट है वो स्टेटमेंट एग्जीक्यूट नहीं होता। जेवीएम जो है मेथड जब ओवरराइट रहेगा तो सब क्लास के मेथड को कॉल कर लेगा, तो वहां का जो स्टेटमेंट है वो स्टेटमेंट जो है एग्जीक्यूट होगा। मैंने आपको मेथड ओवरराइडिंग के कुछ रूल्स बताया था कि जेवीएम सबसे पहले चेक करेगा कि प्रोग्राम में मेथड है या नहीं। अगर प्रोग्राम में मेथड नहीं है तो एरर आ जाएगा। सपोज हम इसको अभी यहां से हटा देते हैं तो आप देखिए कि प्रोग्राम में जो है एरर आ रहा है, प्रोग्राम जो है यहां से एग्जीक्यूट नहीं होगा जब हम मेथड को हटा देंगे। सेकेंड, मैंने आपको बताया कि अगर मेथड है तो चेक करेगा कि मेथड ओवरराइड है या नहीं। सपोज हम यहाँ दो डिफरेंट मेथड क्रिएट कर लेते हैं, इस केस में अब मेथड जो है ओवरराइड नहीं है, तो जब मेथड ओवरराइड नहीं है तो जेवीएम क्या करेगा कि वो सुपर क्लास के मेथड को कॉल करेगा। इसको मैं एग्जीक्यूट, तो सुपर क्लास के स्टेटमेंट जो है यहाँ डिस्प्ले कर रहा है। तो जब मेथड ओवरराइड नहीं है तो सुपर क्लास का जो स्टेटमेंट है वो स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो रहा है, तो जेवीएम सुपर क्लास के मेथड को कॉल करते हैं। अब जब मेथड ओवरराइड है तो जेवीएम क्या करेगा, सब क्लास के मेथड को कॉल करेगा। इसको हम यहाँ से हटा देते हैं। अब ये ओवरराइड है मेथड, तो इस केस में जेवीएम सब क्लास के मेथड को कॉल करेगा और सब क्लास के स्टेटमेंट डिस्प्ले करेगा। तो I am eating food जो है ये सब क्लास का मेथड का स्टेटमेंट है। प्रोग्रामर के हम हिंट के लिए यहाँ बता देंगे कि यहाँ पर जो प्रोग्राम है वो ओवरराइड है, ओवरराइड। हम प्रोग्राम के लिए प्रोग्रामर को बता देंगे कि यहाँ पास जो है हमारा प्रोग्राम ओवरराइड है, तो वो नीचे जाकर के कुछ भी चेक नहीं करेगा, सामने से यहाँ देख लेगा कि जो प्रोग्राम है वो ओवरराइड है। तो आज के वीडियो में मैंने बताया कि compile time polymorphism, run time polymorphism, method overloading और मेथड ओवरराइडिंग होता क्या है, इसको हम प्रोग्राम में किस तरह से परफॉर्म कराते हैं।